हेलो दोस्तों, हमारे चैनल vs online tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप छत्तीसगढ़ व्यापम में कोई भी फॉर्म भरे हुए हैं, अगर आपके प्रोफाइल में कोई गलती हो गई होगी यानी फॉर्म में भरते समय कोई गलती कर दिए हैं, तो दोस्तों आप अपने मोबाइल से ही आसानी से उसमें सुधार कर सकते हैं। सो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप छात्रावास अधीक्षक का अगर आपने फॉर्म भरा होगा तो उसमें आप करेक्शन यानी सुधार कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्राप्त करने के लिए जल्दी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं छात्रावास अधीक्षक का यहाँ पर जो है ऑनलाइन फॉर्म एक मार्च से स्टार्ट हुआ था। इसमें इकतीस मार्च लास्ट डेट दिया गया था। इसके बाद दोस्तों अगर फॉर्म भर लिए हैं तो उसमें कोई गलती हो गई है तो आप एक अप्रैल से लेकर तीन अप्रैल के बीच आप अपने फॉर्म में करेक्शन यानी सुधार भी कर सकते हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं कि हम अपने मोबाइल से ही कोई भी गलती हो गया होगा उसे सुधार कैसे करेंगे। फॉर्म में करेक्शन यानी सुधार करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के ब्राउजर को ओपन करेंगे। सर्च एटी पर आकर आपको सी जी व्यापम लिख के यहाँ पर सर्च करना होगा। यहाँ पर देखेंगे तो व्यापम की साइट आ जाएगी, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे आप वहाँ पर क्लिक करेंगे छत्तीसगढ़ व्यापम की ऑफिशियल साइट है हमारे सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। अब इस पेज में जैसे आप नीचे आएंगे यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं। अब नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको एक रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया जाता है। नीचे देख सकते हैं प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही दोस्तों हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो छत्तीसगढ़ व्यापम में लॉगिन करने का पेज है आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा। अब आपने फॉर्म भरते समय जो आपने मोबाइल नंबर दिया होगा उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर डालेंगे और जो भी आपने पासवर्ड बनाया होगा उस पासवर्ड को यहाँ पर डाल देंगे। अगर दोस्तों आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो नीचे फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप अपना पासवर्ड है दोबारा प्राप्त कर सकते हैं। मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल लेने के बाद नीचे लॉगिन लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका प्रोफाइल है कुछ इस प्रकार से लॉगिन होके ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो जितने भी यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म आए हुए हैं सभी के यहाँ पर लिस्ट आ गई है। तो यहाँ पर दोस्तों सक्सेसफुल एप्लीकेशन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखेंगे तो आपने कौन कौन से जो है फॉर्म यहाँ पर फिलअप किया हुआ है उसकी यहाँ पर पूरी लिस्ट आ जाती है। अब यहाँ पर देख सकते हैं हॉस्टल यहाँ पर सुपरिटेंडेंट का यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म अगर भरे होंगे तो इस प्रकार से देख सकते हैं। यहाँ देखेंगे तो कोई भी एडिट का ऑप्शन नहीं है। इसके लिए दोस्तों आपको दोबारा बैक के बटन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर देखेंगे तो एग्जामिनेशन के यहाँ पर जो है पूरी लिस्ट दी गई है। यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर आपको जो है हॉस्टल वार्डन का ऑप्शन है उसको यहाँ पर देखना होगा। अब यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो देख सकते हैं हॉस्टल सुपरिटेंडेंट यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, बगल में अप्लाई का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से देख सकते हैं एडिट एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन आ गया है। चलिए दोस्तों आप जान लेते हैं कि हमें कौन-कौन से ऑप्शंस को एडिट करने के लिए यहाँ पर दिया जा रहा है, उसकी पूरी यहाँ पर आपको जानकारी देने वाले हैं। अब यहाँ पर देखेंगे तो सबसे पहले लिखा हुआ आ रहा है कि क्या आप किसी भी मान्यता प्राप्त मंडल से हायर सेकेंडरी यानी कक्षा बारहवीं अगर आपने उत्तीर्ण कर लिया होगा तो यहाँ पर हाँ पर रहता है, तो अगर आपने यहाँ पर नहीं पर क्लिक किया होगा तो यहाँ पर आपको हाँ पर क्लिक कर लेना है।
इसके बाद नीचे पूछा जा रहा है कि क्या आप जो है कंप्यूटर प्रशिक्षित हैं। अगर आपके पास कोई भी कंप्यूटर का डिग्री होगा या डिप्लोमा होगा या कोई भी कोर्स किए होंगे कंप्यूटर से रिलेटेड, तो दोस्तों यहाँ पर आपको हाँ पर क्लिक करना होता है। अगर दोस्तों यहाँ से आपने जो है गलत ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है तो यहाँ से आप अभी भी यहाँ पर सुधार कर सकते हैं। अब यहाँ पर नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं इस प्रकार से आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका नाम, फादर्स नेम, ये सारे डिटेल जो अपने प्रोफाइल जो है बनाते समय भरे होंगे वो सारे डिटेल यहाँ पर देख पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी आपकी बेसिक डिटेल है, अगर आपने प्रोफाइल बनाते समय यहाँ पर डिटेल भरे होंगे वो सारे डिटेल आप यहाँ से एडिट नहीं कर सकते। केवल दोस्तों यहाँ से आप नीचे आएंगे तो देख सकते हैं नीचे आपको जो है क्लास यानी श्रेणी एडिट करने के लिए यहाँ पर दिया जा रहा है। यहाँ से दोस्तों आप जो है सेंटर भी एडिट नहीं कर सकते, यानी कि अगर आप जो है एग्जामिनेशन सेंटर किसी अदर सिटी में डाले हैं, अगर दोस्तों आपको अदर सिटी चाहिए तो यहाँ से देख सकते हैं एग्जामिनेशन सेंटर एडिट करने का भी यहाँ पर ऑप्शंस नहीं दिया गया है। अब इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपसे कैप्चा कोड मांगा जा रहा है, I agree पर क्लिक करेंगे, कैप्चा कोड यहाँ पर फिल करेंगे और दोस्तों यहाँ पर सबमिट लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करके आपको यहाँ पर फाइनल सबमिशन कर लेना होगा। इस प्रकार से आप देख सकते हैं आप यहाँ पर जो है इतने ही सुधार कर पाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों नीचे आएंगे तो आपको पूरा जानकारी दोबारा पूछा जाता है और यहाँ पर आपको फाइनल सबमिशन यहाँ पर सेव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है यहाँ पर सक्सेसफुल सबमिट हो जाता है, यानी एडिट हो जाता है। चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं कि हम अपने नाम, डेट ऑफ बर्थ यानी और भी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है उसमें आप कैसे एडिट कर पाएंगे, उसे आप कैसे चेंज कर पाएंगे। इसके लिए दोस्तों आपको दोबारा होम के पेज पर आना होगा। यहाँ पर देखेंगे तो प्रोफाइल लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारे डिटेल यहाँ पर आ जाते हैं। नीचे देखेंगे तो एडिट रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपका रजिस्ट्रेशन है उसे आप आसानी से एडिट कर पाएंगे। यहाँ पर देखेंगे तो आपका मोबाइल नंबर और नाम है, यहाँ से आप चेंज नहीं कर सकते, इसके लिए आपको नीचे ऑप्शंस दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो आपका father's name, mother's name, date of birth, gender, ये सारे डिटेल आप आसानी से यहाँ पर एडिट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। इसके साथ ही नेशनैलिटी, यहाँ पर जो भी आप निवासी हैं, जिले हैं, यहाँ पर पूरी एड्रेस, सारा चीज़ आप यहाँ पर जो है सही तरीके से एडिट कर पाएंगे। इस प्रकार से देख सकते हैं सारा जो है ऑप्शन यहाँ पर एडिट करने के लिए आ गया है। तो दोस्तों आप अपने प्रोफाइल में फॉर्म भरते समय जो आपने गलती कर दिया होगा यहाँ से आप सुधार कर लेंगे। अब इसके बाद नीचे आएंगे तो स्टेप वन में बताया गया है कि नाम को आधार से सत्यापित करने के लिए आधार कार्ड में दिए गए नाम ही प्रविष्ट करें। यानी कि दोस्तों जो आपने यहाँ पर प्रोफाइल में नाम दिया है वह नाम आधार कार्ड के अनुसार यहाँ पर भरना होगा, तभी यहाँ पर आपका डिटेल है सुधर पाएगा, आपका नाम है वहाँ पर सुधर पाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो नेम एस पर आधार लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आप अपने आधार कार्ड के अनुसार ही पूरा नाम लिख देंगे और नीचे यहाँ पर जो है डिक्लेरेशन पर आपको टिक करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर नीचे देखेंगे तो verify your name with Aadhaar लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पर जैसे आप नीचे आएंगे तो स्टेप टू में बताया गया कि प्रोफाइल में आधार लिंक करने के लिए नाम आधार से सत्यापित होने के बाद फिंगरप्रिंट द्वारा सत्यापित करना अनिवार्य रूप से करें। यानी कि दोस्तों जब आपका यहाँ पर नाम को वेरीफाई कर लिया जाएगा, यानी कि आप अपने नाम को यहाँ पर आधार कार्ड के अनुसार डाल के वेरीफाई करेंगे, इसके बाद आपको जो है अपने फिंगरप्रिंट डिवाइस को यहाँ पर अपने मोबाइल पे कनेक्ट करना होगा और उसके बाद बायोमेट्रिक यानी फिंगरप्रिंट के थ्रू आपको वेरीफाई करना है, तभी आप अपने प्रोफाइल में यहाँ पर एडिट कर पाएंगे, चेंजेस कर पाएंगे। अगर दोस्तों आपके पास कोई फिंगरप्रिंट डिवाइस नहीं है तो आप नज़दीक की किसी भी ऑनलाइन शॉप पे जाकर आप अपने प्रोफाइल में एडिट यानी करेक्शन करा सकते हैं।